हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग सचिवालय सहायक के practice set फोर को इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK trick subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान असत्य अर्थात गलत है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया हरिकेन। यह बिल्कुल गलत है। ऑस्ट्रेलिया में विली विली चक्रवात आता है जबकि हरिकेन अटलांटिक महासागर में आता है। बाकी ये तीनों जो हैं वे सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन शीतोष्ण मरुस्थल नहीं है अर्थात कोल्ड डिजर्ट नहीं है? तो इसका सही उत्तर है सोनोरस अर्थात ऑप्शन डी शीतोष्ण मरुस्थल नहीं है। बाकी ये तीनों जो हैं वे सभी कोल्ड डिजर्ट हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नदी पांच देशों की राजधानियों से गुजरती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अर्थात डेन्यूब नदी। जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत से निकलने वाली डेन्यूब नदी यूरोपीय देशों की पांच राजधानियों बुखारेस्ट जो कि रोमानिया की राजधानी है, ब्रातिस्लावा जो कि स्लोवेनिया की राजधानी है, बेलग्रेड जो कि युगोस्लाविया की राजधानी है, बुडापेस्ट जो कि हंगरी की राजधानी है और वियना जो कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है से गुजरने के बाद काला सागर में गिरती है। वोल्गा नदी के बाद डेन्यूब यूरोप की दूसरी सबसे लंबी नदी है। अब अगला प्रश्न है, निम्न से कौन सा द्वीप क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? तो इसका सही उत्तर है न्यू गिनी। यह द्वीप जो है वह क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है। अब अगला प्रश्न है, करेबा भू आकृति कहाँ पाई जाती है? तो इसका सही उत्तर है कश्मीर हिमालय में। करेबा भू आकृति कश्मीर हिमालय में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, निम्न महासागरीय धाराओं में से कौन सी प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? तो इसका सही उत्तर है कनारी धारा। कनारी धारा जो है यह प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है, जबकि यह उत्तरी अटलांटिक महासागर से संबंधित है और यह ठंडी महासागरीय धारा है। अब अगला प्रश्न है, भारतीय जनगणना 2021 के अनुसार बिहार का लिंगानुपात क्या है? तो इसका सही उत्तर है 918। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नदी गोदावरी की सहायक नदी नहीं है? तो इसका सही उत्तर है दूध गंगा। दूध गंगा कृष्णा की सहायक नदी है, बल्कि सॉरी दूध गंगा जो है यह कृष्णा की सहायक नदी है, न कि गोदावरी की। बाकी ये सभी जो है पेन गंगा, वेन गंगा और इंद्रावती, ये तीनों जो है वे गोदावरी नदी की सहायक नदी हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन बिहार में नहीं पाए जाते हैं? तो इसका सही उत्तर है सदाबहार वन। सदाबहार वन बिहार में नहीं पाए जाते हैं। अब अगला प्रश्न है, पुनपुन नदी गंगा में किस स्थान पर मिलती है? तो याद रखेंगे पुनपुन नदी गंगा में बिहार में फतुआ में मिलती है। अब अगला प्रश्न है, रागी के उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? तो इसका सही उत्तर है रागी के उत्पादन में प्रथम स्थान बिहार राज्य का है। रागी अर्थात मडुआ उत्पादन में बिहार का स्थान देश में प्रथम है। यह एक मोटा अनाज है। इसका सबसे अधिक उत्पादन दरभंगा जिला में होता है। अब अगला प्रश्न है, अंडमान द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर है कौन सा? तो इसका सही उत्तर है सैंडल पीक। अंडमान द्वीप समूह का सबसे ऊंचा शिखर सैंडल पीक है। अब अगला प्रश्न है, आठ डिग्री चैनल किसके मध्य स्थित है? तो इसका सही उत्तर है आठ डिग्री चैनल यह मालदीव एवं मिनिकाय के बीच स्थित है। अब अगला प्रश्न है, रणजी ट्रॉफी 2022 का खिताब किस क्रिकेट टीम ने जीता? तो इसका सही उत्तर है मध्य प्रदेश ने। रणजी ट्रॉफी 2022 का खिताब मध्य प्रदेश ने जीता। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस बौद्ध भिक्षु के आग्रह पर महात्मा बुद्ध ने बौद्ध संघ में स्त्रियों को प्रवेश देना स्वीकार किया था? तो इसका सही उत्तर है उनके शिष्य आनंद के आग्रह अर्थात अनुरोध पर। आनंद बौद्ध धर्म के प्रमुख भिक्षु तथा महात्मा बुद्ध के परम प्रिय शिष्यों में से एक थे। आनंद के आग्रह पर ही महात्मा बुद्ध ने बौद्ध संघ में स्त्रियों को प्रवेश देना स्वीकार किया था। महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद आनंद राजगीर में हुए प्रथम बौद्ध संगीति में सम्मिलित हुए थे। अब अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही उत्तर है महात्मा बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, जो कि नेपाल की तराई में स्थित है। अगला प्रश्न है, तुर्काने चहलगानी का निर्माण किसने किया था? तो याद रखेंगे तुर्काने चहलगानी का निर्माण इल्तुतमिश ने किया था। अब अगला प्रश्न है, मज्म उल बहरीन जो कि दो समुद्रों का संगम है की रचना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है दारा शिकोह ने। याद रखेंगे मज्म उल बहरीन की रचना दारा शिकोह ने की थी। अगला प्रश्न है, बम्बई का वास्तविक संस्थापक कौन है? तो इसका सही उत्तर है बम्बई का वास्तविक संस्थापक गैरोल्ड अंगियार है। कौन है? गैरोल्ड अंगियार। अगला प्रश्न है, अठारह की क्रांति सबसे पहले कहाँ से प्रारंभ हुई? तो याद रखेंगे मेरठ से। अब अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के लेखक कौन है? तो इसका सही उत्तर है बंकिम चंद्र चटर्जी। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी की प्रसिद्ध कृति आनंद मठ से लिया गया है। यह उपन्यास संन्यासी विद्रोह पर आधारित है। भारत के राष्ट्रीय गीत को अठारह में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार गाया गया था। अगला प्रश्न है, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी? तो इसका सही उत्तर है 1835 के मैकाले का स्मरण पत्र से। किसे? 1835 के मैकाले का स्मरण पत्र से। मैकाले ने कहा था कि यूरोप के एक अच्छे पुस्तकालय की एक अलमारी का एक कक्ष भारत और अरब के समस्त साहित्य से अधिक मूल्यवान है। वहीं लॉर्ड विलियम बेंटिक के काल में 7 मार्च 1835 के प्रस्ताव के द्वारा मैकाले का दृष्टिकोण अपना लिया गया था। अब अगला प्रश्न है, आगरा शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह क्वेश्चन हम सभी लोग जानते हैं कि आगरा शहर यमुना नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न है, न्यू इंडिया समाचार पत्र का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया था? तो याद रखेंगे एनी बेसेंट के द्वारा। किसके द्वारा? एनी बेसेंट के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1885 में महासचिव कौन थे? तो इसका सही उत्तर है एओ ह्यूम। एओ ह्यूम ही भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के संस्थापक थे।
अब अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश की पुरुष बैडमिंटन टीम ने बैंकॉक में फाइनल में इंडोनेशिया को तीन शून्य से हराकर पहली बार थॉमस कप का खिताब जीता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अर्थात भारत ने। अगला प्रश्न है, मुद्रास्फीति के कारण किसको लाभ होता है? तो याद रखेंगे, मुद्रास्फीति के कारण ऋणी को लाभ होता है। किसे? ऋणी को। अगला प्रश्न है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है यूएई में। किस देश में? यूएई में। फीफा विश्व कप 2022 इस साल नवंबर में कतर में आयोजित होने वाला है। मेजबान कतर सहित केवल 32 टीमें ही 22 फुटबॉल विश्व कप के लिए क्वालिफाई कर सकी। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में कुल भौगोलिक क्षेत्र का अधिकतम प्रतिशत वाला क्षेत्र है? तो इसका सही उत्तर है मिजोरम। किस राज्य में? मिजोरम में। अगला प्रश्न है, भारत में पहली जनसंख्या नीति की घोषणा की गई थी, कब की गई थी? तो इसका सही उत्तर है 1976 को। कब किया गया था? 1976 को। बाद में 1981 में इस जनसंख्या नीति में कुछ संशोधन भी किए गए थे। अब अगला प्रश्न है, भारत के यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस अर्थात यूपीआई प्लेटफॉर्म को अपनाने वाला पहला देश बन गया है कौन? तो इसका सही उत्तर है नेपाल। कौन सा देश? नेपाल, जिसने यूपीआई प्लेटफॉर्म अपना लिया है भारत का। अब अगला प्रश्न है, सर्वाहारी जंतु किस वर्ग में आते हैं? तो याद रखेंगे, सर्वाहारी जंतु द्वितीयक उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। ऐसे जीव जंतु या जानवर जो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों होते हैं, सर्वाहारी जंतु कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा किस जिले में होती है? तो इसका सही उत्तर है किशनगंज में। किस जिले में? किशनगंज में। अब अगला प्रश्न है, कवक अर्थात फफूंद द्वारा कौन सा रोग होता है? तो इसका सही उत्तर है दाद। कौन सा रोग? दाद। अगला प्रश्न है, बीजों का सर्वोत्तम संरक्षण किस परिस्थिति में होता है? तो इसका सही उत्तर है ठंडी और शुष्क परिस्थितियों में। किस परिस्थिति में? ठंडी और शुष्क परिस्थितियों में। अब अगला प्रश्न है, वैश्विक ताप से क्या संभावना हो सकती है? तो इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी संभावना, अर्थात समुद्र के स्तर में वृद्धि हो सकती है, फसल के स्वरूप में परिवर्तन हो सकता है और द्वीपीय देशों को खतरा हो सकता है। अर्थात उपयुक्त तीनों जो है यह संभव सॉरी यह सभी संभावना वैश्विक तापन से संभव है। अब अगला प्रश्न है, लोलक का आवर्तकाल किस पर निर्भर करता? तो इसका सही उत्तर है लंबाई पर। लोलक की कालावधि उसकी लंबाई के ऊपर निर्भर करती है, अतः लोलक की लंबाई जितनी अधिक होगी उसकी कालावधि भी उतनी ही अधिक होगी। अगला प्रश्न है, वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण क्या है? तो इसका सही उत्तर है द्रव का पृष्ठ तनाव। अब अगला प्रश्न है, प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर क्या परिवर्तित होता है? तो इसका सही उत्तर है तरंगदैर्ध्य और वेग का। किसका? तरंगदैर्ध्य और वेग का। अगला प्रश्न है, रासायनिक रूप से सूखी बर्फ क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को सूखा बर्फ भी कहा जाता है। अब अगला प्रश्न है, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो याद रखेंगे बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र NaHCO3 है। क्या है? NaHCO3, जिसे हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक अदिश राशि है? तो इसका सही उत्तर है द्रव्यमान। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन स्तनपायी है? तो याद रखेंगे उपरोक्त सभी अर्थात चमगादड़, समुद्री गाय और समुद्री सिंह, ये तीनों जो है स्तनपायी हैं। अर्थात इसका सही उत्तर ऑप्शन डी होगा, अर्थात उपरोक्त सभी। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन मांसाहारी कीटभक्षी पौधे होते हैं? तो इसका सही उत्तर है घटपर्णी जो है मांसाहारी कीटभक्षी पौधे होते हैं, जो अल्प खनिज या फिर अम्लीय मृदा में उगते हैं तथा जहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है। नाइट्रोजन को पूरा करने के लिए ये कीटों को अपना आहार बनाते हैं।
अब अगला प्रश्न है, अनुवांशिकी के जनक के रूप में किसे जाना जाता? तो इसका सही उत्तर है ग्रेगर जॉन मेंडल को। किसे? ग्रेगर जॉन मेंडल को। अब अगला प्रश्न है, मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियाँ होती है? तो याद रखेंगे मनुष्य की खोपड़ी में कुल 28 अस्थियाँ होती है, जिसमें से आस सॉरी जिसमें से आठ अस्थियाँ मनुष्य के सॉरी मस्तिष्क के चारों ओर का मस्तिष्क खोल बनाती है। शेष हड्डियों में से कुल चौदह हड्डियाँ हमारे चेहरे का कंकाल बनाती है तथा शेष छह मध्य वर्णों के कर्ण अस्थियाँ होती है जो कि सुनने में सहायक होती है। अब अगला प्रश्न है, पायरिडॉक्सिन किस विटामिन को कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है विटामिन बी सिक्स को। किस विटामिन को? विटामिन बी सिक्स को। अब अगला प्रश्न है, यदि किसी लेंस की क्षमता एक डायोप्टर है तो उसकी फोकस दूरी एवं लेंस की प्रकृति कैसी है? तो इसका सही उत्तर है एक मीटर और उत्तल लेंस है। लेंस की फोकस दूरी के व्युत्क्रम को लेंस की क्षमता कहते हैं। उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक जबकि अवतल लेंस की क्षमता ऋणात्मक होती है, क्योंकि इनकी फोकस दूरी क्रमशः ऋणात्मक एवं धनात्मक होती है। अब अगला प्रश्न है, मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियाँ थी? तो याद रखेंगे मूल संविधान में कुल आठ अनुसूचियाँ थी, जबकि वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल बारह अनुसूचियाँ हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान असत्य अर्थात गलत है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, आपात उपबंध भाग बीस में है, यह बिल्कुल गलत है। आपात उपबंध संविधान के भाग अठारह में उल्लिखित है। बाकी सभी विकल्प सही हैं। अब अगला प्रश्न है, संविधानेतर संस्था है कौन सी? तो इसका सही उत्तर है मानवाधिकार आयोग। मानवाधिकार आयोग संविधानेतर संस्था है जिसका गठन मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे द्वारा किया गया था। अन्य तीनों संस्थाओं का उल्लेख संविधान में किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? तो इसका सही उत्तर है विलियम लॉरेंस। यह कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे, जबकि पैथिक लॉरेंस, स्टेफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर ये तीनों जो थे यह कैबिनेट मिशन के सदस्य थे। अब अगला प्रश्न है, संविधान के किस भाग को भारत के नागरिकों का अधिकार पत्र अर्थात मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है भाग तीन को। किस भाग को? भाग तीन को। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा चुनाव निर्वाचन आयोग द्वारा संपादित नहीं किया जाता है? तो कौन सा चुनाव? तो याद रखेंगे स्थानीय निकायों का चुनाव चुनाव निर्वाचन आयोग द्वारा संपादित नहीं किया जाता। अब अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है बी एन राव को। किसे? बी एन राव को। अब अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा के राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया गया? तो याद रखेंगे 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। अगला प्रश्न है, राज्यसभा का गठन कब किया गया था? याद रखेंगे राज्यसभा का गठन 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था। संसद राज्यसभा, लोकसभा तथा राष्ट्रपति से मिलकर बनती है। राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। इसके सदस्यों की संख्या 250 से अधिक नहीं हो सकती। इसका विघटन नहीं हो सकता, बल्कि इसके एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं। सर्वप्रथम इसका गठन 3 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुआ था। इसकी पहली बैठक 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। अब अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की स्थापना संसद के किस संविधान संशोधन द्वारा की गई थी? तो इसका सही उत्तर है निन्यानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2014 के द्वारा। अब अगला प्रश्न है, स्वस्थाने क्या है? तो इसका सही उत्तर है वनस्पति या फिर जंतुओं का संरक्षण कर सॉरी संरक्षण उसके मूल प्राकृतिक आवास क्षेत्र में करना ही स्वस्थाने है। अब अगला प्रश्न है, भारतीय संसद में अस्थायी समितियों की प्रणाली विकसित की गई थी, कब की गई थी विकसित? तो इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ तिरासी से। कब से? उन्नीस सौ तिरासी से। अब अगला प्रश्न है, ग्रीन पीस क्या है? तो इसका सही उत्तर है पर्यावरण समर्थकों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन।
अगला प्रश्न है, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन है? तो इसका सही उत्तर है बाबू महेश्वर प्रसाद ही बिहारी सॉरी बिहारी समाचार पत्र के संपादक हैं। अगला प्रश्न है, यक्षगान किस राज्य का नृत्य है? तो इसका सही उत्तर है यक्षगान कर्नाटक का राज्य नृत्य है। अगला प्रश्न है, ताम्रलिपि किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है बंगाल में। किस राज्य में? पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे कायदे आजम के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है मोहम्मद अली जिन्ना को। किसे? मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम के नाम से भी जाना जाता है। अब अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी का समाधि स्थल कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है राजघाट। महात्मा गांधी का समाधि स्थल राजघाट दिल्ली में स्थित है, जिनकी 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब अगला प्रश्न है, मार्च 2022 में दो दिवसीय स्टडी इन इंडिया 2022 बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही उत्तर है ढाका में। ढाका में दो दिवसीय स्टडी इन इंडिया 2022 बैठक का आयोजन 4 मार्च 2022 को किया गया था। स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम 2018 में शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी। अब अगला प्रश्न है, अजंता की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? तो याद रखेंगे अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में स्थित हैं। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। अजंता की गुफाएं उन्नीस सौ तिरासी से यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल घोषित है। यह बौद्ध धर्म से संबंधित चित्रण एवं शिल्पकारी के उत्कृष्ट नमूने में सॉरी यहाँ बौद्ध धर्म से संबंधित चित्रण एवं शिल्पकारी के उत्कृष्ट नमूने मिलते हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश में सबसे ऊंची मस्जिद है? तो किस देश में? तो इसका सही उत्तर है मिस्र में। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।